तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब आप छत की ढलाई करवाने जा रहे हैं तो उससे पहले हम क्या करते हैं कि छत में लाइट क्या Pipe डालते हैं, यानी कि अपने घर में हमें लाइट चाहिए तो उसमें पंखे लटकाने के लिए fan Box हो गया, कंसील्ड Box हो गया, तो हम बहुत सारे उसमें Box डालते हैं, fan Box डालते हैं और फिर हम उसमें क्या करते हैं कि conduit Pipe बिछाते हैं सारा, ताकि हमें जहाँ जहाँ भी हमें वायर डालनी होगी, लाइटें जलाने के लिए, पंखे जल चलाने के लिए हमें वहाँ पे बेंड वगैरह लगा के पाइपें उतारते हैं। तो दोस्तों हम क्या करते हैं, मकान मालिक को ज़्यादा इसका आइडिया नहीं होता है तो सोचते हैं कि हल्का काम है ये, इलेक्ट्रीशियन के भरोसे छोड़ देते हैं कि चलो ये इलेक्ट्रीशियन अपने हिसाब से कर लेगा। लेकिन दोस्तों इलेक्ट्रीशियन तो कर लेते हैं, लेकिन बाद में कई जगह मैं साइटों पर देखा हूँ कि जहाँ जहाँ से पाइपें डली होती हैं वहीं से कई बार छत में से वहाँ सीपे जाने का आने लगता है, वहाँ पर पानी टपकने लगता है, कई बार छत में क्रैक देखा जाता है। तो लोग बाग क्या करते हैं, इलेक्ट्रीशियन क्या galtiya करते हैं, वो चीज़ मैं आपको यहाँ वीडियो में बताने वाला हूँ। पाँच से छः इंपॉर्टेंट बातें बताऊँगा जो कि आपको जब भी अपने लाइट की Pipe डालनी है तो आपको ध्यान देना है, तो आप इन गलतियों से बचे रहेंगे। तो वीडियो एंड तक देखिएगा। और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही नए नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। सबसे पहला चीज़ हो जाता है कि जो Pipe हमें उसमें डालना है तो Pipe हमें किस क्वालिटी का डालना है। देखिए होता क्या है कि जब हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं तो हम सोचते हैं कि जो मार्केट में Pipe मिल रहा है वो Pipe डाल दो, Electric ka pipe ही तो डालना है, उसमें वायर जानी है, कौन सा उसमें ज़्यादा लोड है, काम चल जाएगा। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं कि Pipe जो है Electric का भी यहाँ पे है बहुत मीडियम क्वालिटी का, हैवी क्वालिटी का, लो क्वालिटी का, बहुत सारी पाइपें आती हैं। तो आपको कभी भी जो छत में है, छत में आपको जो हैवी क्वालिटी की Pipe है वही डालनी है, आपको मीडियम क्वालिटी की नहीं डालनी है दोस्तों, क्योंकि हैवी क्वालिटी की आप डालिएगा तो उसमें क्या होता है, देखिए छत में बहुत सारे जाल बंधे होते हैं, सरिये के नीचे से भी Pipe जाता है, उस पर आप क्या होता है जब कास्टिंग करवाते हैं तो लेबर चलती है, मशीन चलती हैं, तो वो क्या होता है कि जब आपके पैर से दबता है ना तो वो कई जगह क्या होता है कि Pipe वहाँ पे दब जाता है, वहाँ पे क्रैक हो सकता है, वो टूट सकता है। तो बाद में जब आप वायर डालते हैं तो वायर वहाँ से पास नहीं होगी, फिर बाद में आप क्या कीजिएगा कि उस पॉइंट को खोजने के लिए पूरा छत को तोड़ दीजिएगा वहाँ पे, फिर आपको छत को नीचे से एक इंची डेढ़ इंची काट के तब वहाँ से वायर लेके जानी पड़ेगी। तो इसलिए कभी भी आपको जो है अच्छी क्वालिटी की Pipe लगानी है। मार्केट में जो अच्छी क्वालिटी की Pipe है ये थोड़ा सा आपको पाँच रुपये महंगी मिलती है, तो आप इसमें कंजूसी ना करें। अगर आप ठेके पे काम दिए हैं इलेक्ट्रीशियन को विथ मटेरियल के साथ, तो आपको खड़े होकर देखना है कि वो किस क्वालिटी का Pipe लगा रहा है। आप जैसे यहाँ पे देख रहे हैं, मैं तीन पाइपें आपको दिखा रहा हूँ, हैवी, मीडियम और लो। तो यहाँ पे जो हैवी क्वालिटी की Pipe है वो आपको यहाँ पे यूज करनी है।
दूसरा
इलेक्ट्रीशियन गलती ये करते हैं कि जो fan Box या कंसील्ड Box जो लगाते हैं तो वो क्या करते हैं कि जो fan Box तो चलिए हम एक जगह लगा लेते हैं, लेकिन जो कंसील्ड Box होता है, जैसे कई बार देखा जाता है कि लोग छत में एक बड़ा जैसे छत है आप देख सकते हैं यहाँ पे चार को चार कॉर्नर पे चार जगह यहाँ पे कंसील्ड Box लगा है। तो दो, देखिए, इसमें मकान मालिक को भी सोचना चाहिए कि जितना आप छत में Box लगाएंगे तो क्या है कि वहाँ वहाँ कंक्रीट नहीं जाएगा तो वहाँ वहाँ छत आपका तो कमज़ोर हो ही रहा है। दूसरा बात क्या कि वहाँ पे क्या है कि ऊपर से छत का जो मोटाई है वो पूरा थिकनेस नहीं मिलता है। अगर मान लीजिए कि तीन इंच का आपका कंसील्ड Box है या fan box है तो एक ही इंच ही तो ऊपर से आपका कंक्रीट आएगा, तो फिर वो वहाँ पे कितना मजबूती दे पाएगा छत को। तो आजकल सभी घरों में देखा जाता है कि कमरों में लोग, हॉल में लोग False Ceiling कराते हैं। तो आप एक जगह या दो जगह fan box लगा दे, आपका बड़ा एरिया है तो बाकी जो जितना आप चार पाँच जो कंसील्ड Box लगाते हैं लाइटें के लिए, तो वो आप वहाँ ना लगाएं। जब आप False Ceiling कराते हैं तो आप False Ceiling में वो लाइटें दे सकते हैं। तो इस तरीके से आपका पॉइंट भी कम हो जाएगा और यहाँ पे जो Pipe है, Pipe छत में ज़्यादा घुमानी भी नहीं पड़ेगी। अगर आप चारों कोनों पे लाइट देंगे, फिर बीच में fan box देंगे, तो फिर fan box से कनेक्ट करके आप सब चारों कोनों में फिर Pipe दौड़ाएंगे तो बहुत ज़्यादा Pipe हो जाएगी आपके छत पे। तो आप जानते हैं कि जो Pipe होता है, Pipe प्लेन चीज़ होता है, उस पर रिप्स तो होता नहीं है, जैसे सरिया रफ होता है, रिप्स होता है उस पर, तो वो क्या होता है कि मसाले को पकड़ता है, Pipe तो मसाले को पकड़ेगा नहीं, तो बॉन्डिंग नहीं बना पाता है। इसलिए आप जितना कम Pipe छत में देंगे उतना आपका छत मजबूत होगा, जितना कम आप Box देंगे उतना आपका छत मजबूत होगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। False Ceiling करानी है तो आपको ज़्यादा Box आपको और Pipe आपको छत में नहीं डालनी, क्योंकि दोस्तों जब वहाँ पे कंक्रीट नहीं जाएगा तो वाकई बात है कि बहुत जगह देखा गया है कमरों में कि वहीं से पानी का लीकेज होने लगता है। जैसे आप निशान देख रहे हैं छत में यहाँ पे कि वहाँ से नीचे नीचे आपको वहाँ पे सीपेज दिखाई दे रहा होगा। तो फिर होता क्या है कि देखिए उसको आप वाटर प्रूफ कराएंगे, छत का ट्रीटमेंट करवाने करवाते हैं तो उसमें ज़्यादा पैसा लग जाता है, तो उससे ज़्यादा आपका खर्चा हो जाता है। इसलिए आपको ये चीज़ ध्यान में लेके चलना है कि पाइपें और Box जो है वो ज़्यादा अपने छत में नहीं डालनी। अगली चीज़ आपको ये ध्यान देनी है कि जो fan box और कंसील्ड Box हम लेते हैं, अगर छत में हमें डालनी है तो उसका जो मोटाई है, मोटाई देखिए मार्केट छत क्या होता है, छत आपका जैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग पाँच इंच रखते हैं, ज़्यादातर देखा जाता है तो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर जगह पाँच इंच हो। कई बार क्या होता है कि छत में ही ढलाई में ही हम स्लोप देते हैं तो वहाँ जाके वो चार इंच का हो जाता है, साढ़े चार इंच का हो जाता है। और fan box जो होता है उसका जो मोटाई होती है वो करीब तीन इंच, साढ़े तीन इंच तक की भी होती है। तो आप और कंसील्ड Box की भी यही मोटाई होती है। तो आपको इतनी मोटी fan box या कंसील्ड Box नहीं लेनी है। आपको जो है दो इंच से ढाई इंच का जो थिकनेस का fan box या कंसील्ड Box हो वही लें, ताकि आराम से उसके ऊपर दो इंच ढाई इंच कंक्रीट भी चढ़ जाए। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि Box जो लेनी है दो से ढाई इंच की होनी चाहिए, उससे ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए। अगला चीज़ होता है दोस्तों, जब हम छत में अपना fan box डालें या लाइट डालें तो फिर हम क्या होता है कि फिर उसको फ़ैन को चलाने के लिए, लाइट को जलाने के लिए फिर हम क्या करते हैं कि वहाँ पे बैंड डालते हैं, ताकि वो नीचे बीम के थ्रू या दीवार के थ्रू, ताकि हम वहाँ से वो तार वायर जो है वहाँ से तार लेकर जाएं, फिर तब तो fan box या लाइटें जलेंगी। तो फिर वहाँ पे आपको बैंड डालना पड़ता है, जैसे आप देख रहे हैं। तो फिर वो बैंड जो डालते हैं आप तो वो Pipe से जोड़ते हैं। तो फिर दोस्तों जोड़ने में जो लोग वहाँ पे गलती ये करते हैं कि वहाँ देखिए यहाँ तो कोई सॉल्वेंट वगैरह लगाया नहीं जाता है, केमिकल लगाया नहीं जाता है, ऐसे ही लोग बस उसको फंसा देते हैं। तो कई बार क्या होता है कि जब आप चलते हैं, ढलाई उलाई करते हैं, मशीन चलती है, तो वहाँ से बैंड खुल जाता है, तो फिर आप वायर वगैरह डालेंगे तो वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ पर वायर जाएगी नहीं। तो इस केस में क्या होता है कि कई जगह मैं देखा हूँ कि बीम को लोग काटते रहते हैं, चेक करते रहते हैं कि कहाँ पे बैंड है, दीवार को काट देते हैं, छत में कई जगह होल हो जाता है, जैसे मैं अपनी साइड पे भी देखा हूँ। तो इस गलती से बचने के लिए जब भी आप वहाँ पे बैंड जोड़ रहे हैं तो आप क्या करें, उसको अच्छे से पहले टेप से अच्छे से टेपिंग कर दें ताकि वो खुले नहीं। दूसरी बात वो कि बैंड को आपको पकड़ के जो सरिया है, सरिये के साथ वहाँ पे तार से मजबूती से बांध देना है ताकि आप चलते फिरते हैं उस पे से तो वो हटे नहीं, वो नीचे दबे नहीं या फिर वहाँ से खुले नहीं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि बैंड जब भी डालना है तो उसको मजबूती से बांध के और टेपिंग करके तब आपको छोड़ना। लास्ट में एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये बताऊँगा आपको, जो कि कोई नहीं ध्यान देता है, ना ही हमारा इंजीनियर ध्यान देता है, ना ही हमारा जो मकान मालिक है या फिर सरिया वाले ध्यान देते हैं। देखिए छत में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक साथ यहाँ पर एक जगह से पाँच पाँच छः छः Pipe नीचे उतारी गई है, जो मेन लाइन है। दोस्तों ये गलती आपको नहीं करनी है, क्योंकि दोस्तों मैं आपको पहले ही बताया कि Pipe क्या होता है, प्लेन होता है। एक तो प्लेन चीज़ है सरिया की तरह, उसमें रफ नहीं है, रिब नहीं है कि वो कंक्रीट को पकड़ेगा। दूसरी बात आप क्या कर रहे हैं कि पाँच पाँच छः छः Pipe आप एक ही जगह से एकदम चिपका के उतार रहे हैं, तो उतना दूर आपका कंक्रीट तो जा ही नहीं रहा है, कंक्रीट तो बीच में घुस ही नहीं रहा है, तो फिर आपका छत वहाँ पर ढलाई कैसे होगा, छत मजबूत कैसे होगा? तो वो, और एक तो कंक्रीट पकड़ेगा भी नहीं, तो ऐसे ही आपका छत कमज़ोर हो जाएगा। तो आपको जो भी ये Pipe डालनी है, कम से कम कोशिश करनी है कि उसके बीच में एक एक इंच का गैप दे दे, ताकि 20 एम एम की जो गिट्टी होती है, रोड़ी होती है, या 10 एम एम की अगर आप मिक्स करके डाल रहे हैं तो वो उसके अंदर चला जाए। तो प्रॉपर क्या होगा कि आपका छत मजबूत हो जाएगा, प्रॉपर जो पाइपें होंगी पाइपें भी अच्छे से जाम हो जाएगी, पकड़ बना लेगी। वरना आप देखिएगा कि वहीं से क्या होता है कि आपके घर में पानी जाने का, सीलन जाने का और छत में जो सरिये में जंग लगने का चांस बना रहता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है कि जितना भी अगर आप Pipe उतार रहे हैं एक जगह से तो एक एक इंच का कम से कम उसमें गैप आप रखिए, तब जाके कंक्रीट वहाँ जाएगा तो छत आपकी मजबूत होगी।